जब इरान की ये मिसाइल फायर की जाती है तो तस्वीरें ऐसी होती है जब इरान की ये मिसाइल अपने टार्गेट पर गिरती है तो धमाखा ऐसा होता है अब यही मिसाइल भूस पहुचने वाली है और समझ लीजिए कि इस मिसाइल को लेकर बात पक्की हो गई है ये है इरान की फतेव 1-1-0 मिसाइल अमेरिका इसकी दहशत जानता है इस्रेल इसका खौफ समझता है और अब इसी मिसाइल के जरिये पुतिन योगरेन को डराना चाहते हैं रिपोर्ट ये है कि इरान की ये मिसाइल रूस पहुचने वाली है और ऐसा अक्टूबर में ही हो सकता है फतेव 1-1-0 को टेस्ट हुए पूरी दुनिया ने बहुत देखा है अब इसकी असली हमले वाली लॉंचिंग भी दुनिया जल्दी देखेगी ऐसा क्यूं होगा इसके बारे में वाशिंटन में मौजूद इंस्ट्यूट ओफ स्टडी ओफ वार ने बहुत साफ साफ बात 18 अक्टूबर को इरान पर संयोक्त राश्व की तरफ से लगे मिसाइल और ब्रून बेचने की पाबंदी खत्म हो रही है और उसके बाद इरान अपनी मिसाइल और ब्रून खुलम खुला बेच पाएगा अब सवाल है कि आखिर ये कैसी तैह हुआ कि ये मिसाइल भूस खरी इरान का दौरा किया था ये दौरा बहुत सीक्रेट रखा गया हाला कि जो तस्वीर सामने आए उसमें ये साफ हो गया कि सरगेई शोईगू इरान की मिसाइल देखने तहरान आये इरान ने उनके सामने अपने एक एक हथियार की डीटेल रखी इसमें ड्रून भी थे और ब दरूरत पूरी हो सकती है इसमें सबसे खास रही फत्य वन वन जीरो मिसाइल सरगेई शोईगू ने इस मिसाइल को बहुत गोर से देखा उन्हें बताया कि ये कितनी खतरनाक और सकीत मिसाइल है और ऐसे हथियार से रूस जेलन्सकी के बड़े बड़े अट्टों को अब एसे हैं ये वाग साफ हो रही है कर दारतां वागे मेरा ऊजभीू दोस्तुआ। पारीक को जब इरान की मिसाइल सेल पर पाबंदी हटे तो इसका सबसे बड़ा फाइदा रूस को ही होगा और सबसे बड़ा नुकसान सिर्फ योक्रेन को नहीं होगा ये बात भी तैह फत्य है 110 मिसाइल को लेकर डर इतना जादा क्यूं है क्यूं है इतना जादा खौफ क्यूं इरान और रूस के दुश्मन बहुत जादा घबराए हुए हैं इसकी बहुत सी बारीक बाते हैं आपको एक एक करके बताते हैं इंफोमिशन वाल के जरिया को समझाने की कोशिश करेंगे कि क्यूं इतना जादा खौफ इस टैक्टिकल शॉर्ट रेंज बैलेस्टिक मिसाइल को लेकर है इरान की ये मिसाइल 300 किलोमेटर की रेंज तक हमला कर सकती है इसकी रेंज 300 किलोमेटर है और 300 किलोमेटर की रेंज किलो ग्राम का वारेड है यह साड़े तीन हजार की किलो की जो मिसाइल आप देख रहे हैं फतेह वन वन टेन पांसो किलो का वार हैड ले जाने में सक्षम है यह यहां यह मिसाइल गिरती है वहां 500 किलो वाले बम का धमाका होता है जो सर्फ और सर्फ अपने साथ तबाही लेक कराता है यह अपने टागिट के तीम मीटर के दाइरे में गिरती है और एक बैलेटिक मिसाइल का इतना जादा सटीक होना यकीन मानिए बहुत बड़ी बात है यह मिडल इस्ट में अमेरिका के खत्रे को देखते हुए बनाई गई थी और यही बात है जो पुतन को बहुत जाइन में एक्टिव है और इस्राइली सेना को खदेरने में सक्षम है फटेव 1-1-0 वाकई बहुत खदरनाक मिसाइल है इस मिसाइल के नए वर्जन फटेव 313 इससे पहले अपना प्रैक्टिकल दिखा चुकी है इसी मिसाइल से इरान ने इराक में मिलिटरी बेस पर हमला किया था यही वज़े है कि इरान ने इराक में अमेरिका के मिलिटरी बेस पर यह मिसाइल दागी थी इस मिसाइल के धमागों ने 100 से जादा अमेरिकी फौजियों को जैनी रूप से बड़ी चोट पहुँचाई थी जिससे ट्रामेटिक ब्रेन इंजिरी भी कहते हैं हमले के बारे में दफसील से जानने के लिए पहले देखिए ये मिसाइल क्यों खबरों में है अमेरिका से लेकर यूरप तक मीडिया इसी मिसाइल की बात कर रहा है इसरेयल में भी यही मिसाइल चर्चा में है पुतिन ने इरान से फटव 110 को लेकर बात पक्की कर लिये यूक्रेन की मीडिया और सरकारी सोर्स भी अब इरान के इस मिसाइल को लेकर बहुत ज्यादा दैशत में है इरान की ये मिसाइल 2002 में तयार की गई थी इसका निर्माण 2002 में हुआ था और तब से इसके कई वर्जन बनाये जा चुके है इसका एडवांस वन वर्जन जो है वो ज़ादा इस्तिमाल किया जाता है इसका आधूनेक और लंबी रेंज वाला वर्जन 313 है इसकी रेंज 500 किलोमेटर से ज़ादा की है यानि कि 500 किलोमेटर के दायरे में जो भी इसके टागेट पर आता है वो खत्म तबा हो जाता है और इस मिसाइल ने खुद को साबित करके दिखाया भी है योकरेन और एजरेल के इंटलिजन्स रिपोर्ट दाबा कर रही है कि दूस को फट्य वन वन जीरो के साथ कि किसी भी तरह युकरेन की फट्च को ऐसी एर डिफेंस से लैस किया जाए जो इरान से मिलने वाली ड्रोन और मैसाइल को कांटर कर सकी सьогоднішній російський обстріл ракетами і дронами теж призвів до нових перебоїв з електрикою, але це виправляється Відновлювальні роботи тривають, така форма терору не дасть Росії нічого जैलन्सकी को ये बात पता चल गई है कि फटव 1-1-0 मिसाइल को रोकना बहुत मुश्किल है और इसमें अमेरिका भी पूरी तरह फेल साबित रहा है 8 जन्वरी 2020 को इरान ने जब इराक में अमेरिका के दो मिलिटरी बेस पर हमला किया, ये उसकी सैटलाइट तस्वीरे है इरान ने चुन-चुन कर अमेरिका के अड़ों को तबाह किया था कई हैंगर, कई कमांड कंट्रोल सेंटर पूरी तरह तबाह हो गए थे अमेरिका को हमले की जानकारी तो मिल गई थी इसलिए उसके सैनिक आसपास अंडरग्राउंड हो गए थे लेकिन अमेरिका के एर डिफेंट सिस्टम इरान की फत्व 1-1-0 मिसाइल को रोकने में नाकाम रहे थे इरान ने ऐसी करीब 20 मिसाइले दागी थी ये जहां गिरी, वहां ऐसे ऐसे गड़े बने और 100 से ज़ादा अमेरिकी सैनिकों को धमाकों से गहरा सदमा पहुंचा था ऐसी ही मेसाइल पावर से पोतिनलेस होना चाहते हैं ताकि वो जैलंस्की को वो आला सबक सिखाएं जो इरान ने अमेरिका को सिखाया था ये ना सिर जैलंस्की के लिए खत्रा है बलकि पश्चे मेरिश्या में इरान और रूस का एक नया तालमेल तयार कर रहे हैं जिसका नुकसान इसराइल और अमेरिका दोनों को होगा अब इरान के तेवर समझने हैं तो आप दो तस्वीरों को बहुत गोर से देखिएगा इरान ने पहले 19 सितंबर को रूस के रक्षा मंत्री सरगेई शोईकू को फटव 110 मिसाइल दिखाई और फिर 22 सितंबर को यही मिसाइल अपने बहुत ही खास परेड में दुनिया को भी दिखाई यह काले रंग वाली मिसाइल फटव 110 को देखाने का मकसद है कि इरान और रूस के दुश्मन काबो में रहें सवाल है कि रूस और इरान साथ आए तो जैलेंस्की क्या करेंगे एर डिफेंस तो ठीक है लेकिन ठककर तो बराबर की होनी चाहिए इसलिए जैलेंस्की के ओपरेशन को भी बहुत गोर से समझेगा जैलेंस्की को अब एट अकम्स मिसाइल मिलने जा रही है जो हाइमर्ज जैसे लॉंचर से दागी जाती है इसकी रेंज 300 किलोमीटर होती है अमेरिका से लेकर योकरें तक तमाम मीडिया और देश की सरकाने अब इसी मिसाइल की बात कर रही है एट अकम्स मिसाइल पर अमेरिका ने अभी तक खामूशी बनाय रखी थी लेकिन अब वो ये मिसाइल योकरें को भीज रहा है अगर जैलन्सकी को ये मिसाइल मिली तो उनके हमले रूस के अंदर तक होंगे और ये युद्ध का दायरा बढ़ाने वाला बड़ा खत्रा हो सकता है अमेरिका को मालूम है कि जैलन्सकी इरान से सप्लाई किये गए शाहिद 136 के आगे लाचार हो चुके है और अगर उन्हें फतेव 110 जैसे मिसाइल मिली तो रूस की फौज कैसे क्यों को रौनते हुए आगे बढ़ जाएगी the most recent escalation the United States strongly condemns Russia's missile strikes today which continued to demonstrate Putin's brutality as you know President Biden and the G7 leaders met with President Zelensky last week and President Biden also spoke with President very нажby one-on-one the day before that G7 conversation we are in daily touch with the इससे पहले एरान के शाहिद 136 ने बहुत बड़ी तबाही मचाई है यह वाकई बहुत खतरनाक ड्रोन है जो अकेले हमला नहीं करता बलकि एक साथ कई ड्रोन लॉंच किये जाते हैं यह अत्मघाती ड्रोन है इन्हें इरान का कामिकाजे ड्रोन भी कहा जाता है जो योकरेन की पोजिक्शन पर अटाक कर रहे हैं देखा जाए तो इरान अब सीधे तोर पर नहीं तो एक अलग मोर्चे पर अमेरिका को सबक सिखाना चाहता है और इसलिए उसने अपनी ड्रोन वाली ताखत रोस को दी है जब ब्रोन से अटाक होता है तो आस्मान से तबाही बरस्ती है ये इसका ओरिजनल वीडियो है ब्रोन जब ऐसे गिरता है तो बचने का कोई तरीका नहीं रहता ये स्वाम अटाक यानि एक साथ मधुमक्षियों की तरह हमला करते है ये जहां टार्गेट करते हैं वहीं हमला करते हैं ऐसे ही हथियारों की सबसे बड़ी प्रयोग शाला बन चुका है योगरे इरान ऐसे युद में एक नई एंट्री है और उसके ड्रोन इरान की ड्रोन पावर को पूरी दुनिया में पहचान दिला चुके है अब पारी फते 1-1-0 मिसाइल की है जो पुतिन को घजब की पावर देगी इरान के हथियार मिलने से पुतिन को जबरदस्ट फायदा हुआ है जबकि जैलेंस्की को अब बड़े नुकसान का खत्रा समझ में आ गया है क्योंकि अब ब्रून के साथ रूस के पास इरान की मिसाइल भी आने वाली है पुतिन और इरान की दोस्ती अक्टूबर के महीने में अमेरिका और नैटो को बहुत धक्का पहुचा सकती है इरान से निकाली गई आग अब योकरेन में नए शोले भरकाने वाली है और पुतिन इसके लिए पूरी तरह तैयार हो चुके है